और महरशिट सेवा संस्तान की ओर से राची शेहर के चौक चौराहो पर स्ट्रीट पेंटीं कर शेहर वासियों को कोर्णा वाइरस से बचने के लिए एक अपेल की गए इसमें संदेश दिया गया कि कोर्णा वाइरस से बचनी के लिए घरों पर रहें और प्रशासन को सही होग करें जिसका ज्वाजा लिया समधाता अंजनी कोरोना पॉजिटीव के मरीजियों की संख्या लगतार बढ़ती जा रही है और ये तमाम लोगों के लिए एक मुश्किल की घरी है एक तरफ सरकार भी प्रयास कर रही है समझाने का सौधानी बरतने का लेकिन आप जारखंड और रांची के जो स्ट्रीट कलाकार है जो स्ट्र लाइफ सौजन्य है महारसी सेवा संस्थान के द्वारा अलबटेका चौक पे स्ट्रीट आर्ट के माध्यम से ये दर्साया गया है कि कुरोना वाइरस की एक तस्वीर बढ़ी सी तस्वीर बनाई गई है और ये तस्वीर ये कितना खतरनाक है ये दर्साया गया है और बताय प्रदान मंत्री को बातों को माने और घर पे रहें यह बहुत ही जानलेवा बिमारी है जो कि केवल हमारे जारखन में नहीं हमारे राची में नहीं है विस्व के हर कोने कोने में इतना यह फैला हुआ है इसलिए इस सचेत रहने की चुछीत रहें भाईया आप भी बना रहे थे ये पूरा जो स्ट्रीट आर्ट है क्या मैसेज देखे बस अभी जो चल रहा है देश में जो महामारी फैला हुआ है इसी के बचाव के लिए है सथ हम यहां ये भी दिखाना चाहेंगे देखे यहां से जिस तरह से जो तस्वीर है जो कलाकार है उन्हें बहुत आच्छे तरीके से बनाया है और बताने का भी प्रयास किया है और कुछ मैसेज लिखे हैं कुछ संदेश लिखा है कोरोना से जंग परिवार के संग मतलब कोरोना से लडाई लड़ना था तो परिवार में एक जूट होकर रहना होगा घरों में बंद रहना होगा और लोकडाउन के नियमों का पालन करना होगा मतलब इस रास्ते से जो भी लोग जाएंगे इसे एक बार देखेंगे और इस कत्रे को समझेंगे और हमें ऐसा लगता है कि कोरोना जो वाइरस है इससे कहीं न कहीं इन स्ट्रीट जो पेंटिंग मनाई गई जो स्ट्रीट आठ आटिस्टों के दौरा जो पेंटिंग मनाई गई है यह हमें कहीं न कहीं घरों में रहने के लिए नियमों का पालन करने के लिए हमें जरूर एक मैसेज जरूर देगा न्यूज 11 भारत के लिए कैमरामेन अविदास के साथ अंजनी कुमार राची